Hello friends, welcome to Trending Pradesh. दोस्तों आज 24 सितंबर है। आज के लिए Jharkhand current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों कल जो मैंने वीडियो बनाया था उस स्टेटमेंट को बहुत से लोगों ने गलत समझा। अभी जिस तरह से पक्ष और विपक्ष में आरोप प्रत्यारोप चल रहा है उसे आप समझ ही नहीं पा रहे हैं। एक तो अभी जो झारखंड सरकार है वो तो परीक्षाएं ले नहीं रही हैं, नई नियुक्तियां निकाल नहीं रही हैं। अब उन्हें बहाना मिल गया है कि हाई कोर्ट ने नियोजन नीति को गलत ठहराया, अब इसे फिर से अच्छे सिरे से बनाया जाएगा, फिर से परीक्षाएं होंगी, जो परीक्षाएं होने वाली थी उसे तब लिया जाएगा और फिर नई वैकेंसीज निकाली जाएंगी। मिथिलेश ठाकुर का आपको ट्वीट याद होगा। तो खैर ये बात की बात है, ये आपका ओपिनियन है, वो मेरा ओपिनियन था, आप जो भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक अच्छी खबर ये है कि झारखंड सरकार अब सुप्रीम कोर्ट जाने वाली है उस फैसले के अगेंस्ट। तो यहाँ पर एक अच्छी खबर हो सकती है उन लोगों के लिए जो काफ़ी समय से वेट कर रहे हैं एग्जामिनेशन के लिए। आप एक साल से JSSC CGL की वेट कर रहे हैं, एक साल तो कहने का है, इसके पहले से कितने लोग वेट कर रहे हैं, 2-3 साल 4 साल। तो यहाँ पर एक अच्छी खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट जाने वाली है झारखंड सरकार। ठीक है, तो चलिए उसे हम लोग साइड ही रखते हैं। एग्जामिनेशन होगा क्योंकि झारखंड सरकार का अब थोड़ा सा जो थिंकिंग है वो थोड़ा चेंज हो रहा है, जो 2 दिन पहले वो बोल रहे थे उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के कितने जिलों में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट थाने खोले गए हैं? देखिए पहले ये 8 जिले में ऑलरेडी खोले गए थे और अब बाकी के जो 16 डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पर खोले जाएंगे, मतलब कि इसका ऑप्शन ए सही आंसर होगा। ठीक है, पहले 8 में ये खोले गए थे 2016 में, और उसके बाद अब तो आ, बाकी जो 16 डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पर ही खोले जाएंगे। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। अच्छा, फिर से मैं रिपीट कर दूं कि जितने लोग लेक्चर देखते हैं उतने लोग क्विज अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं। आपको अभी ये नहीं समझ में आएगा, जब करंट अफेयर आप एक साथ पढ़ने लगेंगे तब आप देखिएगा कि कितना सारा लोड हो गया है। तो यही रीज़न है कि मैं कहता हूँ कि करंट अफेयर आप करते चले जाइए और शाम को जो telegram में क्विज़ ऑर्गेनाइज होता है उसे भी अटेम्प्ट कीजिए। मतलब कि आज का करंट अफेयर आप आज ही ख़त्म कर दीजिए पढ़कर, इसको कल पर नहीं छोड़ना है। नेक्स्ट टाइम जब आप पीडीएफ या फिर अपने नोट्स से रिवीजन करेंगे तो आसानी से इन सब चीज़ों को रिकॉल कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पर देखिए कि राज्य के 16 जिलों में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट थाने खोले गए हैं और ये जो थाने हैं उनका नाम उस उन डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे धनबाद का टाउन थाना, पूर्वी सिंहभूम का घाटशिला। तो इस तरह से 16 डिस्ट्रिक्ट के थानों का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है। अब देखिए पूरे डिस्ट्रिक्ट में एक ऐसा थाना होगा, लेकिन पूरे ज़िले के एक्टिविटी को ये कंट्रोल करेगा।
संबंधित जिलों के एक थाने से एएसटीयू थाना होगा, लेकिन इस थाने का कार्यक्षेत्र संपूर्ण जिले में होगा। थाने में अवैध मानव व्यापार से संबंधित मामले दर्ज होंगे, साथ ही इनका अनुसंधान भी होगा। राज्य के आठ जिलों में साल 2016 से ही एएसटीयू थाना कार्यरत है। एएसटीयू थानों की वजह से मानव तस्करी रोकने में बड़ी सफलताएं मिली हैं। इन थानों के लिए निर्भया फंड के तहत आधारभूत संरचना के लिए खर्च किए जाने का निर्देश है। राज्य में तीन करोड़ से अधिक की राशि इन थानों के गठन पर खर्च होगी। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन है, झारखंड के किस जिले के वन प्रमंडल के द्वारा गांव में हाथियों के प्रवेश को कम करने के लिए एनाइडर्स, यहाँ पर ये जो स्पेलिंग है ये animal intrusion detection and repellent system, जिसे A I D R S short में बोला जाता है, तो इस प्रकार का संवेदनशील यंत्र लगाया जाएगा। ओके, तो किस जिले के वन प्रमंडल में ये जो सिस्टम है ये लगाया जाएगा? तो ऑप्शंस हैं लातेहार, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम या फिर सरायकेला खरसावां। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, पश्चिमी सिंहभूम। ओके, चलिए देखते हैं इसके बारे में। पश्चिमी सिंहभूम हाथी से सबसे ज़्यादा प्रभावित जिला है। आए दिन हाथी इस जिले के गांव में घुसकर लोगों के घर में रखे धान को चटकर जाते हैं, खेतों में लगी फसल खा जाते हैं या नष्ट कर देते हैं, घरों को तोड़ देते हैं। इसमें लोगों को जान की भी क्षति होती है। वन विभाग ने हाथियों की रक्षा तथा मनुष्यों के साथ होने वाले टकराव को रोकने के लिए वन्य प्राणी प्रबंधन योजना तैयार किया है। इस योजना को सारंडा तथा चाईबासा वन प्रमंडल के उन 18-18 गांवों में लागू किया जाएगा जो गांव हाथियों के आवागमन के कॉरिडोर में स्थित होने के कारण हाथियों से अत्यधिक प्रभावित हैं। ओके, इस योजना के तहत सारंडा तथा चाईबासा वन प्रमंडल के 18-18 गांव में हाथियों के प्रवेश की सूचना पहले मिले, इसके लिए हर गांव के चारों ओर animal intrusion detection and repellent system नामक विशेष प्रकार का संवेदनशील यंत्र लगाया जाएगा, जो हाथियों के आने पर सक्रिय हो जाएगा। उससे निकलने वाली इंफ्रारेड किरणें और अलार्म यह बताएंगे कि हाथी अभी उनके गांव से कितनी दूरी पर है। ओके, चलिए एक और यहाँ पॉइंट रह गया है कि इसमें ग्रामीणों को सतर्क होने का मौका भी मिल जाएगा। इससे निकलने वाली किरणें और अलार्म हाथियों को भी वहाँ से दूर रखा जाएगा। ओके, इसके अलावा विभाग भी गांव के लोगों को हाथियों के आने की सूचना देकर सतर्क कर सकेगा। साथ ही इसमें नाइट विजन कैमरा भी होगा जो हाथी के करीब आने पर उनका फोटो भी खींच सकता है।
इससे हाथियों की संख्या का ठीक ठीक पता भी लगाया जा सकेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो इंस्ट्रूमेंट है इससे कितने सारे काम हो जा रहे हैं। एक तो एंट्री का पता लग रहा है, कितने नंबर हैं वो भी पता लगा जा, लग जा रहा है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी इंस्ट्रूमेंट है। अब यहाँ पर इसके अलावे कुछ और चीज़ें हैं, जैसे कि पश्चिमी सिंहभूम का यहाँ पर टॉपिक उठा है, तो पश्चिमी सिंहभूम के बारे में हमें थोड़ा सा जान लेना चाहिए। जैसे कि इसकी जो स्थापना है वो 16 नवंबर 1990 को हुई थी। टोटल सब डिवीज़न जो है अनुमंडल वो तीन है। कौन कौन से? सिंहभूम सदर, जगन्नाथपुर और पौड़ाहाट। प्रखंड जो है वो 18 है, विधानसभा क्षेत्र 6 हैं। प्रमुख स्थल यहाँ के बेनीसागर का शिव मंदिर है। और कुछ और चीज़ें हैं, जैसे कि सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र है ये। यहाँ पर सर्वाधिक लिंगानुपात है 1005 है। सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात है नौ सौ तिरासी। सबसे ज़्यादा एरिया है 7224 किलोमीटर स्क्वायर और सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र भी है 3912 स्क्वायर किलोमीटर। ओके, ये स्क्वायर किलोमीटर है। तो थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड के किस रेडियो स्टेशन को Bill and Melinda Gates Foundation की ओर से प्रोजेक्ट मिला है? Radio Dhoom, radio Khanchi, radio big firm, big FM, यहाँ पर फर्म लिखा हुआ है, बिग एफएम, रेडियो रांची। तो रेडियो खांची 90.4 एफएम इसे ये प्रोजेक्ट मिला है। ओके, यहाँ पर देखिए रांची विश्वविद्यालय के कम्युनिटी रेडियो रांची खांची, ये खांची ही है, इसमें आप कंफ्यूज ना करें, रेडियो खांची। तो रेडियो खांची 90.4 एफएम को Bill and Melinda Gates Foundation India की ओर से कोविड 19 पर तीन महीने का एक प्रोजेक्ट मिला है। इसका शीर्षक है नई शुरुआत करें कोविड 19 में, और इसका टैगलाइन क्या है? मास्क नहीं तो ठोकेंगे, कोरोना को रोकेंगे। पूरे देश में 200 कम्युनिटी रेडियो स्टेशन में रेडियो खांची 90.4 एफएम भी एक है। इसके इसके तहत संदेशों, जिंगल और कार्यक्रम के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जाएगा। पहले 30 दिन सिर्फ मास्क की बातें होंगी, उसके बाद अगले 30 दिन स्वच्छता की बातें होंगी। अंतिम महीने में इसके साथ सामाजिक दूरी की भी बातें होंगी। ओके, फोर्थ क्वेश्चन है, झारखंड में किस स्तर पर ऑक्सीमीटर की उपलब्धता राज्य सरकार द्वारा कराई जा रही है? तो ऑप्शंस यहाँ पर हैं ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, पंचायत समिति, जिला परिषद। तो ऑप्शन ए ग्राम पंचायत, पंचायत ग्राम पंचायत के लेवल पर ऑक्सीमीटर को अवेलेबल करवाया जा रहा है। अब ये है क्या, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए, कोरोना संक्रमण में जान जाने का खतरा सबसे ज़्यादा वैसे लोगों को होती है जिन्हें पहले से सांस में सांस से संबंधित कोई बीमारी है। इसलिए राज्य सरकार अब सभी ग्राम पंचायत में ऑक्सीजन सिलेंडर और एक एक ऑक्सीमीटर उपलब्ध करा रही है, ताकि इससे लोगों के शरीर में ऑक्सीजन लेवल का समय समय पर पता चल सके और जान जाने के खतरे को कम किया जा सके। ठीक है, चलिए पांचवा क्वेश्चन है, आयुष्मान भारत योजना के आधिकारिक पोर्टल नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के अनुसार झारखंड का कौन सा अस्पताल पहले स्थान पर है? रिम्स रांची, सदर रांची, पीएमसीएच धनबाद, एमजीएम जमशेदपुर। तो रांची, लेकिन रिम्स नहीं, ऑप्शन बी सदर रांची इसका सही आंसर है। एक्सप्लेनेशन इसका देखते हैं। आयुष्मान भारत योजना के आधिकारिक पोर्टल नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के अनुसार रांची का सदर अस्पताल राज्य में पहले स्थान पर और पूरे देश में चौथे स्थान पर है। आयुष्मान भारत योजना के तहत सदर अस्पताल रांची में इस साल 15,842 मरीजों का इलाज हुआ है, जिससे अस्पताल को 6 करोड़ रुपए सरकार के द्वारा दिया गया है। इस योजना के तहत सबसे ज़्यादा केस डिलीवरी का हुआ है, जिसमें सामान्य प्रसव व सिजेरियन शामिल हैं। वहीं जनरल सर्जरी भी इस योजना में शामिल है। ये वही नहीं है, वही है। ओके, छठा क्वेश्चन है, झारखंड में किस बैंक के द्वारा जॉय ऑफ गिविंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया है? ऑप्शंस, अच्छा ऑप्शंस कल वाले लेक्चर का ऑप्शन रह गया, ये ऑप्शन नहीं है। चलिए डायरेक्ट इसका आंसर हम लोग देखते हैं। इसका आंसर है State Bank of India. Okay, State Bank of India. Question क्या था फिर से देख लीजिए, झारखंड में किस बैंक के द्वारा जॉय ऑफ गिविंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया है? आंसर क्या हो जाएगा? एसबीआई। ठीक है, चलिए देखते हैं इसके बारे में। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और स्वयंसेवी संस्थान गुंज ने साथ मिलकर जॉय ऑफ गिविंग कार्यक्रम का आयोजन किया है। यह कार्यक्रम 30 सितंबर तक चलेगा। इस कार्यक्रम को शुरू करने के पीछे का उद्देश्य कोरोना महामारी से प्रभावित तथा आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्तियों व उनके परिवारों को मदद पहुंचाना है। इस दौरान बैंक के स्टाफ ने वस्त्रदान दिया है और तिरपन हजार छः सौ इक्यावन रुपये की सहायता राशि भी भेंट की है। कुछ और चीज़ें हैं जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का यहाँ पर मेंशन किया गया है, तो जान लेते हैं इसके बारे में। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना और नाम, बैंक ऑफ कैलकाटा पहले ये नाम था, 2 जून 1806। उसके बाद बैंक ऑफ बॉम्बे 15 अप्रैल 1840, बैंक ऑफ मद्रास 1 जुलाई 1843, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया 27 जनवरी 1921, उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 1 जुलाई 1955। तो ये इसका जो नामकरण है इस तरह से है। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और चेयरमैन जो है वो रजनीश कुमार है। ओके, तो ये छः इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे Jharkhand current affair के लिए आज के लिए। लास्ट लेक्चर का जो क्वेश्चन था, झारखंड के कितने प्रखंडों में फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत की जाएगी? ऑप्शंस 8, 18, 20, 24, 18 इसका सही आंसर है। ओके, चलिए आज के लिए आपका क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने किस जिले को राष्ट्रीय जल शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया है? रांची, खूंटी, पूर्वी सिंहभूम या फिर रामगढ़? आप अपने आंसर को कमेंट के थ्रू बताएं और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना ना भूलें, ठीक है। साइड में जो चल रहा है उसे आप चलने दीजिए, लेकिन करंट अफेयर को छोड़ना नहीं, ये डेली वाला चीज़ है। और जो भी अपडेट्स होगा JSSC CGL को लेकर या फिर जेपीएससी को लेकर, तो उस अपडेट को बताया जाएगा। अब सब कुछ स्टेट गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। उनका अगला स्टेप यही है कि वो सुप्रीम कोर्ट जा रही है, फिर देखते हैं क्या होता है, ठीक है। तो सबका अपना अपना ओपिनियन होता है, लोग कुछ भी कमेंट कर सकते हैं, उसमें किसी तरह का पाबंदी नहीं है, ठीक है। लेकिन आप खुद से समझने की कोशिश कीजिए कि किस तरह से इफ़ेक्ट पड़ सकता है, क्या क्या इफ़ेक्ट पड़ सकता है। ओके, चलिए मिलते हैं झारखंड के अगले वीडियो में। धन्यवाद।